पर उस वक्त यह है कि सीम योगी ने विपक्ष पर निशाना साधा है कहा है कि 5 साल में हमने भ्रष्टाचारियों को नहीं बक्षा 10 मार्च के बाद फिर से यही होगा 2017 में जनता ने भ्रष्टाचारियों को नहीं चुना और 2022 में यानिकी 10 मार्च को भी कुछ ऐसा ही होगा So, निशाना साधा है, मुक्यमंतुरीयोगी आदितनाथ में और निशाना साधा है विपक्ष पर 5 साल में हमने भ्रष्टाचारियों को नहीं बक्षा दस मार्च के बाद फिर से यही होगा ये ट्वीट क्या है मुक्यमंत्री होगी आद इतना अथ में